हाय दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आज का टारगेट ले लेते हैं। आज हम अकाउंट्स पढ़ने वाले हैं और अकाउंट्स में जो हम आज चैप्टर करने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है, तो दोस्तों हम अकाउंट्स में आज पढ़ने वाले हैं DISSOLUTION OF PARTNERSHIP FIRM। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है class 12th के अंदर। और आज जो हम क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा वो बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा मैं, जो भी चीजें बताऊंगा मैं, और इस तरीके से बताऊंगा कि आपका पूरा का पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। यदि मैं बात करूं mp board की, तो इसमें दो नंबर का एक क्वेश्चन आना है इस चैप्टर से, DISSOLUTION OF PARTNERSHIP FIRM से। एक बार आप, आप भी अपने लेवल पे चेक कर लीजिएगा। इसमें दो नंबर की एक्सरसाइज आनी है और एक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, टोटल चार नंबर का ये चैप्टर है mp board के लिए। और बाकी जो अदर बोर्ड हैं, जैसे यूपी बोर्ड हो गया और अदर बाकी के बोर्ड हो गए हमारे पूरे देश में, हमारे पूरे इंडिया में, उनके लिए भी ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, स्टार्ट करें, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको इसमें ऑब्जेक्टिव अच्छे से करना है, क्योंकि पिछले सालों से इस चैप्टर से ओटी काफी ज्यादा आई हुई है, तो आप ये ओटी बुक से करेंगे। ठीक है, और इसी के साथ साथ मैंने एक पीडीएफ दी हुई है आपको, उससे आप इसको करेंगे, इन दोनों से आप कर लेंगे, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, जिसने भी पीडीएफ नहीं ली है वो eight two six nine four six five eight four three मेरा व्हाट्सएप नंबर पर ये जाकर मेरे से मांग ले पीडीएफ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, और बिजनेस स्टडीज की पीडीएफ भी अवेलेबल है। आगे बढ़ते हैं, ऑब्जेक्टिव जैसे ही आप कर लेंगे, आज रात में आठ बजा हुआ है अभी, कल रात सात तारीख आठ बजे तक आपको ये टारगेट कंप्लीट कर लेने हैं। एक बात और, मैं डेली बेसिस पर आपको एक ही चीज बता रहा हूं कि दोस्तों एग्जाम टाइम है, पढ़ाई को बिल्कुल मत रोकना। सब एक ही सिलेबस पढ़ रहे हैं, सब एक ही सिलेबस पढ़ रहे हैं, पर इस जंग में, तो दोस्तों इस जंग में, इस class 12th board exam की जंग में, या कह लूं मैं क्लास 10th की जंग में, जीतेगा पता है कौन? जो कंसिस्टेंट है। सिलेबस सबका सेम है, ये कंपटीशन एग्जाम नहीं है, ये बोर्ड एग्जाम है, इसमें सब पास हो सकते हैं। और पर इसमें टॉप पे कौन पहुंचेगा या अच्छी परसेंटेज कौन लाएगा, वही लाएगा जो कंसिस्टेंट होगा। कंसिस्टेंट ही की है, ताले की चाबी है बोर्ड एग्जाम में अच्छा करने के लिए। क्लियर है वाली बात? आगे बढ़ते हैं। आ, इसमें आप जो क्वेश्चंस करेंगे, मैं आपको तीन क्वेश्चन बता रहा हूं इस चैप्टर से, जिस चैप्टर का नाम मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, DISSOLUTION OF PARTNERSHIP FIRM। पहला क्वेश्चन करेंगे आप, difference between DISSOLUTION OF FIRM and DISSOLUTION OF PARTNERS। आप बोल रहे होगे सर इतना बड़ा क्यों करवा रहे हो, दो नंबर का आने वाला है। दोस्तों DISSOLUTION OF PARTNERSHIP और DISSOLUTION OF PARTNER FIRM, जब आप ये कर लोगे, DISSOLUTION OF FIRM and DISSOLUTION OF PARTNERSHIP, जब आप ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लोगे ना, तो आपको दो नंबर के हिसाब से आता होगा।
पूरा कर लेना तो दो नंबर के हिसाब से आता होगा। DISSOLUTION OF FIRM आ जाए तो इस साइड का लिख देना, DISSOLUTION OF PARTNERSHIP आ जाए तो इस साइड का लिख देना। क्लियर हो गई बात, है ना। तो एक क्वेश्चन से हमारे दो क्वेश्चन प्रिपेयर हो गए। पर यदि आप चाहो कि आपको दो नंबर का ही पढ़ना है तो DISSOLUTION OF PARTNERSHIP की मीनिंग और DISSOLUTION OF FIRM की मीनिंग आप पढ़ लीजिएगा। पर बाकी स्टेट्स के जो बच्चे हैं वो डिफरेंस बिटवीन ही करना, ठीक है। क्लियर है वाली बात। आगे बढ़ते हैं। Difference between revaluation account and realisation account क्या होता है। mp board के बच्चे चाहें तो इसको डिफरेंस बिटवीन को कर लें, क्योंकि रिवैल्यूएशन का अकाउंट आएगा तो एक साइड का लिख दोगे दो नंबर में, और रियलाइजेशन आएगा तो एक साइड का लिख दोगे दो नंबर में। पर बाकी अदर स्टेट के जो बच्चे हैं वो इस क्वेश्चन को जरूर से पढ़ लेना, क्योंकि हो सकता है आपका ब्लूप्रिंट में चार नंबर का पूछ रहा हो या पांच नंबर का पूछ रहा हो या तीन नंबर का पूछ रहा हो, तो वहां पर डिफरेंस बिटवीन करना जरूरी हो जाता है। पर मैं mp board से भी यही कहना चाहूंगा दोस्तों, इसको आप तैयार यदि डिफरेंस बिटवीन लेवल पे करते हो तो आपके लिए अच्छा रहेगा, पर समय कम है तो आप मीनिंग पढ़ लीजिए, दो नंबर के हिसाब से पांच लाइनें याद कर लीजिए। क्लियर है? एक लास्ट क्वेश्चन है और उसके बाद हम इस वीडियो को समाप्त करेंगे। पर मैं आपको डेली बोलता हूं एक ही बात कि हर सब्जेक्ट से पांच पांच क्वेश्चन तैयार करिए। टोटल पच्चीस क्वेश्चन याद करने का टारगेट रखा करिए, सुबह से लेकर रात तक। जब भी आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं, जब भी आप सोकर उठते हैं, तब से लेकर लास्ट सोने तक कोशिश ये करिए कि कम से कम पच्चीस क्वेश्चन याद कर सकें। मैं समझता हूं पच्चीस क्वेश्चन ज्यादा है, पर आपको कंसिस्टेंट रहना है, कोशिश पूरी करना है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, explain the method of dissolution of firm. Explain the method of dissolution of firm, या फिर मैं कह लूं which circumstance the partnership firm में भी डिसॉल्व। ऐसा कौन सा कारण होता है जिसमें पार्टनरशिप डिसॉल्व हो जाती है? क्वेश्चन को याद रखना, इसको जरूर से प्रिपेयर कर लेना। कुछ लोगों को लग रहा होगा यार ये चार और पांच नंबर के क्वेश्चंस क्यों बता रहे हो, तो आप इसको दो नंबर के हिसाब से प्रिपेयर कर लेना। क्लियर है वाली बात? पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यही है। क्लियर है? थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज का टारगेट यही था, पर आप हिंदी, इंग्लिश, बिजनेस, economics और अकाउंट्स तीनों पांचों सब्जेक्ट को पांच पांच क्वेश्चन डेली बेसिस पे करते रहना और मैं जो टारगेट दे रहा हूं उसको आपको जरूर से पूरा करते रहना है। मिलेंगे हम कल, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। पर दोस्तों एक शिकायत है आप लोगों से, आप लोग लाइक करके नहीं जा रहे हो वीडियो को, गलत बात है। आपको लाइक करना चाहिए क्योंकि आपके लिए कोई मेहनत कर रहा है तो आपको भी उसके एवज में कुछ ना कुछ उसको देना चाहिए। आप फीस नहीं दे रहे तो आप एक लाइक they सकते हैं मेरे को, छोटी सी चीज है, आपके लिए बड़ी नहीं है शायद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.